हेलो चिल्डरेन गुड मॉर्निंग आज हम इंग्लिस रीडर में हम चेप्टर फूर स्टार्ट कर रहे हैं और चेप्टर का नेमे तो गार्डन अप सबी जानते हूं बगीचा गार्डन किसको कहते हैं बगीचे को एक गार्डन इजे प्लेस स्राउंडेड वाई यह जिसमें चालो तरफ सुन्दर सुन्दर फूल खिले होते हैं फूल होते हैं प्लांट सेंट्रीज और उसमें क्या होते हैं पौदे और पेड़ हैव यू एवर बिस्टेड ए गार्डन क्या कभी तुमने कोई गार्डन देखा है इट इस इबनिंग यह शाम है शाम का सम उनके साथ हैं सम में एंड बुमें आर टॉकिंग कुछ आदमी औरते बाते कर रहे हैं सम बुमें आर टॉकिंग कुछ औरते बाते कर रहे हैं सम में एंड बुमें आर बोकिंग कुछ आदमी औरते टेल रहे हैं सम बुमें आर टॉकिंग कुछ औरते बाते कर रहे हैं सम आर sitting on the grass कुछ गास पर बैठे हुए their babies are playing on the grass इनके बच्चे गास पर खेल रहे हैं there are big trees in the garden garden में बड़े बड़े पेड़ हैं there are some flower bats on a fountain also कुछ फूल खिले हुए हैं और इसमें fountain means फबारे भी है it is dark now अब अंधिरा हो गया है Mohit and Nana will go back home Mohit और Nana घर बापस जा रहे हैं they will do their homework now अब वो अपना ग्रे कार्य करेंगे then they will sleep उसके बाद वो सो जाएंगे next day they will get up early in the morning और अगले दिन वो सुबह जल्दी उठ जाएंगे they sing और वो गाएंगे क्या गाएंगे early to bed and early to rise makes a man healthy, wealthy and wise जल्दी सो और जल्दी उठो उठो इससे क्या होता एक परसन एक व्यक्ति क्या बनता है healthy, स्वस्थ, wealthy means पैसे बाला और 22 means बुद्धिमा तो ये chapter मैंने आपको read कर दिया है कल हम इसका exercise करेंगे और चलते हैं बच्चो साइन्स पर